Unacademy. Let's crack it.
और भी एक प्रश्न होता है सब लोगों का शुरू शुरू में कि नोट्स बनाने की नहीं, छह महीने का टाइम तो अपने पास टाइम है किधर नोट्स बनाने के लिए, और छह महीने नहीं, चलिए हम कहें दो हज़ार बाईस, एक साल से ऊपर का टाइम, तो भी हमारे पास टाइम नहीं है नोट्स बनाने के लिए। आपने ये करना है, किताब को पढ़ो, हाईलाइट करो, हाईलाइटर पेन से भी कर सकते हैं, पीडीएफ है तो उसमें भी फॉक्सिट पीडीएफ रीडर उसमें हाईलाइट कर सकते हैं, टेक्स्ट की अपनी खुद की कमेंट भी टाइप कर सकते हैं, और उसको बार बार रिवाइज करें। जैसे हम बात करें लक्ष्मीकांत की पॉलिटी बुक, उसकी नोट्स नहीं बनाई, वो तो खुद ही उसने रिवीजन नोट बना के दी। जहां तक ज्योग्राफी की ये जो एनसीईआरटी है वो भी मतलब ऑलमोस्ट लाइक रिवीजन टाइप चीज है, और उसमें प्रॉब्लम क्या है कि उसकी आप समराइज करके चालीस पेज की नोट बना दो चार सौ के सामने, लेकिन उसके अपने जो चीजें उसमें से जो बॉक्स चीज में से वो तरंगी प्रश्न निकालता है, जैसा आगे हमने शुरुआत में देखा, तो वो तो वापस देखना ही है, तो उसी को आप देखिए। उसी तरह ये जीसी लियोंग की वो फिजिकल ज्योग्राफी की किताब, तो सीधा ही उसमें हाईलाइट कर दो उसकी क्या नोट्स बनानी। स्पेक्ट्रम की हिस्ट्री, वो तो सीधा ही नोट के फॉर्म में ही है, तो सीधा रिवाइज ही करना है। ये शंकर या ऐसी कोई एनवायरनमेंट, वो भी नोट्स ही है। साइंस टेक्नोलॉजी की भी ऐसी किताब है, वो नोट्स में ही है, नोट्स के नोट्स नहीं बनते। Don't waste time in that. What about maths? Maths की अगर आप कोई किताब कर रहे हैं तो उसकी नोट्स बनाने चाहिए। हाँ, उसको मैं नोट्स नहीं कहता, उसको हम कहें diary of mistakes and formula. मतलब आप स्पीड टाइम डिस्टेंस कर रहे हैं और हर बार आपकी कुछ गलती होती है, आपको वो फॉर्मूला की या फिर कि इस टाइप का क्वेश्चन हो तो ये स्टेप में तीन चार स्टेप में हमने करना है। ऐसी आप अपने शब्दों में एक दो तीन करके वो लिख के रखो। ऐसी एक डायरी हमेशा होनी चाहिए, वो चाहे कैट की एग्जाम देते हो, बैंक की एग्जाम देते हो या यूपीएससी के लिए भी करना है। अदरवाइज वो क्या होगा, वो किताब में तो सब रह जाएगा, लेकिन आपने एग्जाम से पहले हाँ ये मेन चीज थी, मुझसे ये गलतियां होती हैं, ये मैंने बचना है। You need a particular diary like that. तो हाँ, उसके नोट्स बनाने चाहिए, I would recommend that. What about optional subject? भाई ऑप्शनल सब्जेक्ट में ऐसा है कि थिंकर, थियरी, बहुत सारी इधर उधर की फ्रेगमेंटेड इंफॉर्मेशन जहां तक संभव हो तो हाईलाइट करिए और काम खत्म करो, वरना उसके नोट्स बनाने की जरूरत हो तो नोट्स बनाओ। जैसे हम बात करें political science, sociology, public administration, ये सब में हर एक जगह ऐसा आता है कि शुरू शुरू में थिंकर्स होते हैं, लेकिन वो थिंकर्स की मोटी मोटी किताबें होती है। कुछ बार ऐसा होता है कि शुरुआत के चैप्टर में कुछ अलग, फिर अंत के चैप्टर में वापस वही थिंकर आता है। सो समटाइम्स एक एक थिंकर की मान लीजिए आपने दस दस बुलेट पॉइंट की नोट्स बनानी पड़ी या ऐसा कुछ, it may be required, क्योंकि तो फिर आप उसको बनाइए, it depends. What about newspapers and current affairs? वहां तो मैंने आपको बताया कि ये जो करंट अफेयर्स की पीडीएफ फाइल हर महीने के एंड में सब लोग बनाते हैं अलग अलग इंस्टीट्यूट्स, उसी को यूज करिए। एक आध एक्सेल फाइल में रेफरेंस डाल के ओके ये चीज मैंने इधर से देखनी है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट आर्टिकल तीन सौ सेवेंटी वगैरह।
तो नोट्स जनरल स्टडीज की ऐसी करंट अफेयर्स की नहीं बनानी चाहिए, चाहे सैटेलाइट लॉन्च हो, आत्मनिर्भर, नेपाल भारत के ऊपर आ गया कुछ मैप में प्रॉब्लम्स, या नेपाल में अभी पॉलिटिकल क्राइसिस या कुछ, वो तो इधर उधर लेक्चर करंट अफेयर्स पीडीएफ वगैरह में आते ही रहेगा। तो आपने एक आध एक्सेल में सिर्फ रेफरेंस पॉइंट लिखना है कि ये महीने के पीडीएफ में था और मुझे काम का लगा, तो उसकी नोट्स नहीं बनानी है। निबंध में लिखने के लिए आपको कोई कोटेशन मिल जाए उसकी नोट्स बनानी चाहिए, हाँ। एथिक्स की कोई केस स्टडी या बहुत अच्छी थियरी मिल जाए बनानी चाहिए, हाँ। ऑप्शनल सब्जेक्ट का कुछ माल मिल जाए न्यूज़पेपर में से, हाँ, उसके मतलब नोट्स बनाने। स्टेट सर्विस के लिए कोई काम की नई योजना लॉन्च हुई जो हमने तैयार करनी है, हाँ, क्योंकि वो जो ट्रेडिशनल आईएएस वाले करंट अफेयर्स पीडीएफ फाइल में वो सब नहीं होगा। इंटरव्यू में आपकी कोई हॉबी हो उस हिसाब से, सपोज आपकी हॉबी हो रीडिंग फिक्शन, तो उसमें कौन कौन से नई किताब आए, क्या थीम चल रहे हैं, हाँ बनाने चाहिए नोट्स। न्यूज़पेपर में जो डेवलपमेंट आ रहा है। ग्रेजुएशन आपका कोई हो, सपोज एम बी बी एस, तो उस हिसाब से जितना भी नया कुछ डेवलपमेंट आ रहा है अलग अलग दवाइयों के बारे में you should be aware. Work experience, मान लीजिए आपका ओ एन जी सी, तो अभी वो आसाम में चौबीस परगना के पास कोई नया एक ऑयल वेल निकाल रहे हैं, तो किधर हो रहा है, क्या काम हो रहा है, बाहर कोलंबिया या वेनेजुएला में ओ एन जी सी विदेश ने कुछ किया, तो हम वो सब नोट डाउन करके रखना चाहिए for the purpose of your interviews. तो उस हिसाब से थोड़े बहुत नोट्स बनाने चाहिए। वो नोट भी depending on your requirement paper में भी बना सकते हो, डिजिटल भी बना सकते हो। डिजिटल में कुछ लोग एवर नोट में बनाते हैं, कुछ लोग वन नोट में बनाते हैं, मेरे जैसे लोग एकदम देशी मेथड एक्सेल फाइल में बनाते हैं। एक और भी तरीका है गूगल डॉक्स। गूगल डॉक्स मतलब क्या है, आप फ्री जीमेल अकाउंट से उसको खोल सकते हैं। उसमें सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि कीबोर्ड पर आप प्रेस करें कंट्रोल शिफ्ट एंड एस, तो वो माइक्रोफोन से आप जितना भी बोलते हैं उसको वो डिक्टेट कर लेता है। इंग्लिश में भी कर सकता है, हिंदी में भी कर सकता है, गुजराती और प्रादेशिक भाषाओं में भी कर सकता है। तो हाथ से टाइपिंग करने की बहुत मजबूरी कम हो जाती है। So you go for Google Docs, और उसका फायदा ये अपनी हार्ड डिस्क क्रैश भी हो गई तो वो गूगल के क्लाउड में डॉक्यूमेंट स्टोर है, वो डिलीट नहीं होगा। So there are many advantages, तो उसको भी आप एक्सप्लोर करें, अच्छा है।